बारहवीं के प्यारे छात्रों, मैं डॉक्टर प्रदीप आचार्य, आप सबने मुझे दूरदर्शन और अन्य बड़े चैनल्स पर देखा होगा। हम देखने वाले हैं आपका हिंदी, जिसका कोड है जीरो फाइव वन का सेट ए, और मेरा आपसे वादा है कि जैसे ही आप इनके आंसर सुनोगे तो कहानी के जैसे आपको पूरे आंसर याद हो जाएंगे। तो आप सुनते रहिए, दूरदर्शन पर भी देखा है और लगातार आप मुझे सुनना और समझना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस चैनल पर मैं आपको बताऊंगा छात्रवृत्ति कहाँ से मिलती है, रोजगार या नौकरी और कहाँ से मिले, ट्वेल्थ के बाद बेस्ट कॉलेज कौन से हैं जहाँ पर आप एडमिशन्स ले सकते हैं, और दुनिया के और अच्छे टीचर्स भी आपको इस चैनल पर मिल सकते हैं। तो इसको सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर सकते हैं। शुरू करते हैं आपके पहले ही क्वेश्चन से। ये जो इंस्ट्रक्शन यहाँ दिए हुए हैं ये आप अभी पढ़ लीजिए, वहाँ परीक्षा हॉल में इसको पढ़कर टाइम वेस्ट मत कीजिएगा। पहले जो पांच क्वेश्चन रहेंगे वो तीस बत्तीस नंबर के रहेंगे, ऑब्जेक्ट टाइप क्वेश्चंस रहेंगे। तो पहला ही क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, सब्सक्राइब आपने कर ही लिया है। तो ये छह बहुविकल्पी प्रश्न रहेंगे, जिसमें पहला ही प्रश्न है, छोटा मेरा खेत कविता का हिंदी में रूपांतरण किसने किया है। बड़ा सरल प्रश्न है। पहली तो ये कि छोटा मेरा खेत किसी और भाषा की कविता थी, हिंदी में रूपांतरण किसने किया? भोला भाई पटेल। हाँ बिल्कुल पहला ही आंसर है, क्योंकि ये गुजराती की कविता है और गुजराती में इसे पता है किसने लिखा था? इसका दूसरा ऑप्शन जो उमाशंकर जोशी जी है ना, जो इन्होंने ही लिखा था इसे, और इसका रूपांतरण यानी इसका हिंदी में अनुवाद कर दिया अपने भोला भाई पटेल साहब ने। तो याद रहेगा। दूसरा क्वेश्चन देखते हैं, कौन सा भाव सुसुप्तावस्था में विद्यमान रहता है? स्थायी भाव, अस्थायी भाव, विभाव या संचारी भाव। तो ये वाला क्वेश्चन किसी न किसी रूप में घुमा फिरा के हमेशा आता है, हर साल आता है। तो इसका सिंपल सा फंडा है कि जो चार भाव है ना, स्थायी भाव, संचारी भाव, विभाव, अनुभाव आदि, तो उसमें एक भाव है जो हमेशा व्यक्ति में रहेगा, सहृदयी में रहेगा, वो है स्थायी भाव। तो प्रत्येक रस का एक स्थायी भाव होता है, तो इसका आंसर हो जाएगा आ, स्थायी भाव। इसीलिए तो वो सोते समय भी यानी सुसुप्तावस्था में भी विद्यमान है। दूसरा प्रश्न है, उत्पीड़न का अर्थ क्या है? तो उत्पीड़न नाम बहुत सुना होगा आपने। उत्पीड़न यानी शोषण ही है, मदद बिल्कुल नहीं है। उलाहना तो यानी किसी पे कमेंट देना या उलाहना करना यानी जवाब ना करके किसी रिमार्क देना। और पेशा यानी व्यापार धंधा भी होता है। इसके बाद ढाक के वही तीन पात का क्या अर्थ है? ढाक एक पलाश सुना है आपने, पलाश या जो श्रीस, पलाश के जो पत्ते होते हैं वो तीन पत्ते एक साथ उगते हैं और वो तीनों पत्ते एक साथ होते हैं। पलाश के ना तो दो पत्ते होंगे एक साथ, ना चार पत्ते होंगे, ये तीन पत्ते एक साथ होते हैं, इसलिए इसका अर्थ होगा सदा एक सा। पलाश के तीन पात में सदा एक सा। इसके बाद सिंधु सभ्यता के सौंदर्य बोध को क्या नाम दिया है? तो सिंधु सभ्यता के सौंदर्य बोध को नाम दिया है राजपोषित, समाज पोषित, धर्म पोषित या व्यापार पोषित। तो इसका है समाज पोषित। सिंधु जो सभ्यता थी वो समाज पोषित थी। संवाददाताओं के बीच काम के विभाजन को कहते हैं। तो काम का विभाजन, संवाददाताओं के बीच काम का विभाजन। देखो लाइव तो क्या कहलाता है, जब अपन लाइव जाता है कोई व्यक्ति और बोलता है कुछ तो वो लाइव जाना कहलाता है। बीट करना यानी थोड़ा तुम बोलो थोड़ा तुम बोले, ये बीट देना होता है कि मैं सुनूंगा आप बोलें। और बाइट और रिपोर्टिंग, और तो इसका आंसर है बीट। रिपोर्टिंग करना, रिपोर्ट करना सीधा है, ठीक है। बीट लेने में क्या होता है, थोड़ा कम, तो इसका आंसर हो जाएगा बा। अगला जो प्रश्न है आपका, जिसमें आपको सही खाली स्थान भरना है चुन करके, बिना मुरझाए महकने के माने। ये बड़ा अच्छा प्रश्न है, खालिस्तान क्या जाने। ये एक कविता है जिसमें कविता की ही बात की गई है, यानी कविता कैसी होती है। तो जैसे फूल होते हैं वो मुरझा जाते हैं, फिर उनकी सुगंध नहीं रहती, परंतु कविता कभी नहीं मुरझा जाती, मुरझाती है। तो यहाँ पर आएगा फूल, बिना मुरझाए महकने के माने फूल क्या जाने, तो यहाँ पर आ जाएगा ये फूल। अगला कर्म देखते हैं जिसमें आपको कविता और कवि कर्म, बगुले के पंख आदि जो चर्चा हुई है वो इसी में हुई है। इसके बाद रीति काल का एक अन्य नाम क्या है, तो रीति काल का एक अन्य नाम भी है। रीति काल को श्रृंगार काल भी कहते हैं, स्वर्ण काल नहीं, ये वीरगाथा काल का है। तो रीति काल को श्रृंगार काल भी कहते हैं। रीति काल रामचंद्र शुक्ल का नाम सुना होगा, जिन्होंने इसे 1700 से 1900 तक ईस्वी तक, यानी 16वीं, 17वीं, 18वीं, तीन शताब्दियों के लिए रीति काल डिवाइड किया है और इसे ही श्रृंगार काल कहा है। किसने? विश्वनाथ जी ने। पर इसे श्रृंगार काल क्यों कहा और रीति काल क्यों कहा, तो ये ध्यान रखना, क्योंकि इस समय की रचनाएं नियम में बंधी हुई थी कि इतने छंद इतने सर्ग होने चाहिए। और इसे श्रृंगार काल इसलिए कहा जाता है क्योंकि इस दौरान श्रृंगार की रचनाएं बहुत ज़्यादा हुई हैं, श्रृंगार रस की, इसलिए रीति काल और श्रृंगार काल है। ठीक है, 16वीं शताब्दी, 17वीं शताब्दी और 18वीं शताब्दी। इसके बाद देखते हैं 16वीं ना के बराबर है, 1700 से शुरू होता है, ध्यान रखना, ठीक है, 1700 से, 1700 से 1900 तक। अगला प्रश्न देखते हैं, जो काव्य में जोश उत्पन्न करता है वह खालिस्तान गुण कहलाता है। तो पहली बात तो काव्य के तीन गुण होते हैं, प्रसाद गुण, ओज गुण, माधुर्य गुण। कई कई बार एक चौथा और आ जाता है, पर तीन गुण प्रसिद्ध हैं, जिसमें जो जोश और उत्साह लाए वो होता है ओज गुण। प्रसाद गुण वो होता है जिसमें बिल्कुल सरल लगे काव्य, जल्दी से समझ में आ जाए, वो प्रसाद होता है। और माधुर्य जो सुनने में समझने में बहुत अंदर मिठास लाए, मधुरता लाए, वो माधुर्य गुण वाला काव्य कहलाता है। तो यहाँ पर ओज, उत्साह, जोश उत्पन्न करने वाला है ओज गुण। अगला, पहलवान की ढोलक पाठ की विधा है। पहलवान की ढोलक याद करने वाला एक कहानी है, ठीक है। इसके बाद वाक्य का समूह है, वाक्य का खाली, वाक्य खालिस्तान शब्द का समूह है, तो सार्थक, निरर्थक या व्यंग्यात्मक, तो वाक्य सार्थक शब्दों का समूह है। सौंदलगेकर खालिस्तान भाषा के शिक्षक थे, आप सब जानते हैं। एक जूझ जो पाठ है, उस पाठ के बारे में लेखक ने सौंदलगेकर नाम के बंदे की बात की है, जो एक मराठी भाषा के शिक्षक थे, जिन्हें छंद और जब वो पढ़ाते थे तो डूब जाते थे, सुर का, अभिनय का बहुत अच्छा ज्ञान था, इसीलिए वो मराठी भाषा के शिक्षक थे। यहाँ पर ही आ जाएगा। प्रश्न ये भी आ सकता है कि सौंदलगेकर क्या थे, तो एक शिक्षक थे। एक सफल साक्षात्कर्ता साक्षात्कारकर्ता में खाली स्थान होना चाहिए। क्या होना चाहिए भाई एक सफल साक्षात्कारकर्ता में? तो होना चाहिए पर्याप्त ज्ञान, सुंदरता या अपर्याप्त ज्ञान। तो अगर वो इंटरव्यू ले रहा है, साक्षात्कार कर रहा है, तो उसे पर्याप्त ज्ञान होना चाहिए उस विषय का, तो इसका आंसर ही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं जिसमें आपको सही जोड़ियां मिलानी है। रुबाइयाँ, रुबाइयाँ एक तरह से छंदोबद्ध रचना है जो कि उर्दू और फारसी में है। अब इसे किसने लिखा है? बाबा साहब अंबेडकर तो उर्दू में लिखते नहीं थे, तो फिर फिराक जो इनने दिया है गोरखपुर, ये इसके रचनाकार हैं और उसमें एक छोटा बच्चा और माँ के बीच की बात की गई है। ठीक है, खंड काव्य क्या है? तो खंड काव्य पंचवटी खंड काव्य मैथिली शरण गुप्त जी का। मेरी कल्पना का आदर्श समाज, ये समाज की बात भीमराव अंबेडकर जी ने की है, इसलिए इसका रच, इसकी जोड़ी बनेगी बाबा भीमराव अंबेडकर से। रचना के आधार पर वाक्य के, रचना के आधार पर वाक्य के तीन प्रकार हैं, पर यदि अर्थ के आधार पर कहें तो वाक्य के आठ प्रकार हैं। रचना के आधार पर तीन कौन कौन से हैं? तो सरल वाक्य, मिश्र वाक्य, संयुक्त वाक्य, और अर्थ के आधार पर विधिवाचक, निषेधवाचक, प्रश्नवाचक आदि आदि। अतीत में दबे पांव, अतीत में दबे पांव किसकी रचना है? तो यही दिया है ना ऑप्शन। हाँ, रचना के आधार पर ये हो गई बात। अब क्वेश्चन है अतीत में दबे पांव, तो तीन और आठ तो ऑप्शन में रहेगा नहीं। अब ये अतीत में दबे पांव की जोड़ी अपन मिलाएंगे, ये एक रचना है और जो ओम थानवी जी का नाम आपने सुना होगा, इसने इनकी रचना की है। संचार माध्यम रेडियो, अब ये संचार माध्यम क्या है? तो संचार नहीं, फणीश्वरनाथ रेणु जो उनकी तो एक लेखक हैं, ऐसे नहीं है। संचार माध्यम ये श्रव्य से इसकी जोड़ी बना दीजिए। ठीक है, तो ये जोड़ियाँ हुई। वीडियो तो बहुत बड़ा होने वाला है, पर नहीं, हम आगे की भी चर्चा करेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। एक वाक्य में उत्तर और देख लें। बच्चे निडरता के साथ किसके सामने आते हैं? तो आपने एक कविता है पतंग, है ना, शुरू शुरू में ही पढ़ी है आलोक धनवा जी की, आलोक धनवा जी की। तो उसमें ही बच्चे निडरता के साथ और सूर्य छत आदि की बात की गई, पतंग की बात की गई, तो इसमें निडरता के साथ सूर्य के सामने आते हैं। आलोक धनवा जी की पतंग कविता है। अब मैं नाचू बहुत गोपाल में कौन सा रस है? तो इसमें बच्चों की बात है, वात्सल्य प्रेम, तो वात्सल्य रस है। गुणधानी का क्या अर्थ है? तो आपने सुना होगा गेहूं जब आता है और उसे उसका भौरा बनाते हैं गेहूं का, तो भुने हुए गेहूं को गुड़ में मिलाकर खाना गुड़धानी है। अगला है डॉक्टर अंबेडकर, भीमराव अंबेडकर किस मत के अनुयायी थे? तो ये बौद्ध मत के अनुयायी थे। तकनीकी शब्द का दूसरा, तकनीकी शब्द यानी कोई पर्टिकुलर शब्द है जो किसी लंबी बात की व्याख्या कर रहा है तो वो तकनीकी शब्द कहलाते हैं। अगला सिंधु शब्द, तकनीकी शब्द यानी परिभाषिक शब्द, इसका आंसर हो जाएगा। सिंधु सभ्यता की, सिंधु सभ्यता की ईंटों की बनावट का अनुपात क्या था? तो पता है जो उनकी लंबाई थी वो उसका चार हिस्सा है तो उसकी आधी उसकी चौड़ाई थी, और अगर मोटाई की जाए तो वो बिल्कुल चौथाई भाग था, यानी लंबाई का चौथाई भाग था मोटाई। तो चार अनुपात दो अनुपात एक, ये लंबाई चौड़ाई मोटाई का था। अगला है ये बाइट क्या है भाई? तो आपने जब ये संचार माध्यम की बात की थी ना, तो उसमें बीट भी आया था, जैसे संपादक आदि जो न्यूज़ एंकर होते हैं वो बीट लेते हैं। बाइट अलग चीज़ है, बाइट होती कंप्यूटर की जो लैंग्वेजेज हैं या कंप्यूटर की जो रचना होती है तो उसमें एक बाइट होता है जिसमें अंकों की संरचना, सूचना की एक बेसिकल सबसे आधारभूत इकाई है ये बाइट, ठीक है। मेमोरी में भी होता है भाई कितना, कितने जीबी कितना एमबी, तो वैसी बाइट। अगला देखते हैं सत्य सत्य आपको बताना, राम की शक्ति पूजा कविता के रचनाकार यहाँ पर पूछे हैं तो निराला है क्या? बिल्कुल, राम की शक्ति पूजा के जो लेखक हैं वो हैं निराला। चंपू काव्य के अंतर्गत नाटक एवं प्रहसन आते हैं, तो ये सही है क्या? नहीं, ये गलत है। चंपू काव्य तो जो गद्य और पद्य से मिश्रित होता है वो कहलाता है चंपू काव्य, तो ये गलत हो गया, पहला सही है। तीसरा, शिरीष के वृक्ष कांटेदार होते हैं, बिल्कुल नहीं, शिरीष के फूल आपने सुने होंगे तो ये कांटेदार नहीं होते हैं। लोकोक्ति और मुहावरे समान नहीं है, हाँ बिल्कुल ये सही है क्योंकि ये दोनों समान नहीं है। लोकोक्ति और मुहावरे में बड़ा सिंपल सा अंतर है। लोकोक्ति हिंदी संस्कृत का शब्द है जो कि मूलतः संस्कृत का शब्द है, और लोकोक्ति पूर्णतः स्पष्ट है, है ना, और पूरा वाक्य होता है लोकोक्ति। पर जो मुहावरा होता है ना वो अधूरा होता है, है ना, ये किसी वाक्य के साथ ही बोला जाता है मुहावरा। लोकोक्ति में किसी वाक्य की जरूरत नहीं पड़ती है। जैसे अगला देखते हैं, जूझ कहानी गोदान उपन्यास का अंश नहीं है। हाँ बिल्कुल नहीं, गोदान एक अलग अलग उपन्यास है और जूझ कहानी एक अलग कहानी है। जूझ कहानी किसके बारे में है? वही सौरंग लेकर जो एक मराठी शिक्षक थे जो गाकर अच्छे अभिनय करके पढ़ाते थे, उनके बारे में है। ठीक है, अगला प्रश्न, समाचार लेखन के सात प्रकार नहीं, ये भी गलत हो गया। ठीक है, अगला है प्रयोगवाद की दो विशेषताएं आपको बतानी है। तो प्रयोगवाद की इसमें क्या हुआ है, प्रेम भावना का बड़ा स्पष्ट खुला हुआ श्रृंगारिक चित्रण है और नवीन उपमाओं का प्रयोग भी किया गया है, प्रयोग है ना। इसके बाद छायावादी, छायावादी कविताएं प्रकृति से संबंधित होती हैं ये, ठीक है। अगला प्रश्न है कैनवे में बंद अपाहिज। अब चूंकि वीडियो बड़ा हो रहा है तो मैं आगे के क्वेश्चन के आंसर अगले वीडियो में बताता हूँ, तो जुड़े रहिए, सब्सक्राइब कर लीजिए। तब तक के लिए नमस्कार।